अमरोहा जनपद के बादशाहपुर गांव में स्थित श्री राम किसान इंटर कॉलेज में पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने विशाल रैली को संबोधित किया। अखिलेश यादव की जनसभा की समाप्ति के बाद अखिलेश यादव से मिलने के लिए जनता ने बैरिकेडिंग कूदकर अखिलेश यादव की सुरक्षा में सेंध लगा दी और अखिलेश यादव की कार को घेर लिया। किसी तरह अखिलेश यादव कार में बैठकर अपने हेलीकॉप्टर के पास पहुंचे, लेकिन इसी बीच पुलिस ने भी लाठीचार्ज कर दिया, जिसमें एक स्थानीय पत्रकार घायल हो गया और उसके सिर पर चोट आई है। इस पूरे मामले में अखिलेश यादव ने पुलिस की कार्रवाई की निंदा करते हुए कहा कि पुलिस को सुरक्षा करनी चाहिए थी। जो पत्रकार के साथ हुआ वह बहुत ही निंदनीय है।
क्या हुआ था? क्या हुआ था?
अरे यहाँ हेलीपैड जब हम कवर, कवर करने के लिए आए तो जब ही उस टाइम इन्होंने पुलिस वालों ने जो है लाठीचार्ज कर दी पब्लिक पे। मैं उसकी कवरेज करने लगा तभी जो उन्होंने मेरे भी लाठी मार दी।
कौन है पुलिस वाला?
पहचान नहीं हुई इसकी, लेकिन पहचान कवरेज करने से रोक रहे थे, कवरेज करते टाइम जो है।
पुलिस ने किस चीज पे लाठीचार्ज करा?
जो है पत्रकारों पर और जो है पुलिस की व्यवस्थाएं रही हैं और उन्होंने पुलिस ने जो है लाठीचार्ज किया है पत्रकारों पर और जो समर्थक यहाँ पर आए थे, तो क्या है सर ये पूरा मामला?
नहीं, अभी इस तरह की कोई बात सामने नहीं आई है।
नहीं सामने आई है, मेरे सामने है सर।
अभी जो माननीय पूर्व मुख्यमंत्री जी हेलीकॉप्टर से वापस गए हैं तो बल्ली पे काफी लोग चढ़ गए थे, उनको उतारने के लिए हल्का बल प्रयोग किया गया, किसी का लाठी नहीं बरसा।
लाठियां सर बरसाई गई है, खून निकल रहा है सर।
क्योंकि उन्होंने उनके द्वारा कुछ बल्ली तोड़ दी गई थी, तो सुरक्षा व्यवस्था के लिए
हमारे साथ बदतमीजी करी है
सर सर पत्रकार के
सुरक्षा व्यवस्था के लिए
सर। आपको बता दें कुछ फुटेज ऐसे हमारे पास जो है लाइव फुटेज है उसके जो
तो जैसे हमारे संज्ञान में आएगा उसको उसके आधार पर कार्रवाई हो।
नहीं, पत्रकार का सर फटा है सर।
नहीं, वो देखते हैं, जो अभी उसकी अभी मुझे जानकारी नहीं है वो किस तरह से।
नहीं सर, ये तो पुलिस की अव्यवस्था रही है ना पूरे मामले में, ये मानते हैं कि नहीं मानते?
नहीं नहीं, पुलिस की कोई पूरा शांति से पूरा प्रोग्राम संपन्न हुआ है, कहीं कोई दिक्कत व्यवस्था में कोई कमी नहीं।
मैं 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 दुखी हूँ इस बात का, दुख है इस बात का।
संजीव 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 बालियान जो है
एक पत्रकार को देखते हुए, जानते हुए भी उसके सर पे लाठी मार दी, उसके खून निकल रहा है।
अखिलेश जी, अखिलेश जी संजीव
ये पुलिस जिम्मेदार है इसके लिए। ये कम से कम पुलिस ज्यादा रखें, दो चार सिपाही लगा लेते हैं हमारे कार्यक्रम में और मुख्यमंत्री के कार्यक्रम में लगाएंगे हजारों सिपाही। अरे सुरक्षा सबकी बराबर है। अगर पुलिस ज्यादा होती तो हमारे पत्रकार साथी के साथ ऐसी घटना नहीं घटती। इसके लिए जिम्मेदार अगर कोई है तो पुलिस है जिम्मेदार।
अच्छा अखिलेश जी, वह संजीव बालियान कह रहे हैं कि साहब वोटिंग जो है वो फर्जी हो रही है, संजीव बालियान कह रहे हैं।
देखिए, वो तो इसलिए कि वो हार रहे हैं और वो हार रहे हैं आर एल डी के नेता अजीत सिंह जी से, और अजीत सिंह जी गठबंधन में हैं। जो हारता है वो यही कहता है। ये जनता ने जो वोट डालने का काम किया है और पड़ पड़ आवाज आ रही है वोटों की यहाँ तक।
ठीक है, thank you very.